एक हलचल भरे शहर के मध्य में विचित्र कैफे और आकर्षक बुटीक के बीच एक साधारण सा स्टोरफ्रंट खड़ा था। सुंदर सरसरी अक्षरों से सजे इसके चिन्ह पर लिखा था, विषैली प्रतिज्ञाएं, जहां प्यार विषाक्त हो जाता है। अप्रशिक्षित आंखों के लिए यह सिर्फ एक और दुल्हन बुटीक प्रतीत होता था, लेकिन जो लोग अंदर जाने की हिम्मत करते थे उनके लिए यह टूटे हुए सपनों और टूटे वादों की भूल भुलैया थी। जैसे ही भारी कांच का दरवाज़ा चरमरा कर खुला, आगंतुकों का स्वागत एक मंद रोशनी वाले शोरूम ने किया, जो चमकदार शादी के गाउन और तेज सूटों की कतारों से भरा हुआ था। हवा मुरझाए हुए गुलाबों की खुशबू और कड़वे अफसोस से भरी हुई थी। पॉलिश काउंटर के पीछे मालिक खड़ा था, एक महिला जिसकी आंखें चुभ रही थीं और एक मुस्कुराहट थी जिसमें दर्द की दुनिया छिपी हुई थी। उसका नाम एवलिन था और उसने अपनी असफल शादी के खंडहरों पर विषैली प्रतिज्ञाएं की थीं। प्रत्येक पोशाक, प्रत्येक सहायक वस्तु प्रेम के खराब होने की एक कहानी बयां करती है। वह दिल टूटने की विशेषज्ञ, निराशा की क्यूरेटर बन गई थी। वे ग्राहक जो विषैली प्रतिज्ञाओं में बार बार आते थे, वे आपकी विशिष्ट तारों वाली आंखों वाली दुल्हनें नहीं थीं। वे प्रेतवाधित भावों वाली महिलाएं और भींचे हुए जबड़ों वाले पुरुष थे जो अपनी पीड़ा की परिचितता में सांत्वना ढूंढ रहे थे। कुछ लोग समापन की तलाश में आए थे, जबकि अन्य अपने दुखों को रेशम और फीते के समुद्र में डुबाने की उम्मीद कर रहे थे। ऐसा ही एक आगंतुक अमीलिया था, जो आंसुओं से सने गालों और कांपती आवाज वाली एक युवा महिला थी। वह अपने आसन्न विवाह के लिए गाउन की तलाश में वेनोमस वोज में आई थी, लेकिन उसके उत्साह के नीचे संदेह का कुआं छिपा था। जैसे जैसे उसने एक के बाद एक पोशाकें पहननी शुरू की, हर पोशाक पिछले से भी अधिक उत्कृष्ट थी। वह आसन्न विनाश की भावना को हिला नहीं सकी। एवलिन ने सहानुभूति और त्याग के मिश्रण के साथ अमेलिया को देखा। वह चेतावनी के संकेतों को नज़रअंदाज करने, संदेह की फुसफुसाहटों को तब तक चुप कराने के खतरों को अच्छी तरह से जानती थी जब तक कि वे बहरा कर देने वाली चीखें न बन जाएं। लेकिन अपने से पहले के कई लोगों की तरह अमेलिया भी कीमत की परवाह किए बिना अपनी परी कथा को जीवंत होते देखने के लिए कृतसंकल्प थी। कमरे के उस पार माइकल नाम का एक व्यक्ति दर्पण के सामने खड़ा था। उसका प्रतिबिंब उसकी अपनी कमियों की स्पष्ट याद दिलाता था। वह अपने टूटते रिश्ते को बचाने के आखिरी प्रयास में जहरीली प्रतिज्ञा करने आया था, लेकिन हर गुजरते पल के साथ उसे अपने प्रयासों की निरर्थकता का एहसास हुआ। जिस सूट को उसने पहना था वह एक स्ट्रेट जैकेट की तरह लगा, जिसने उसे ऐसे भविष्य में बांध दिया जो वह अब नहीं चाहता था। एवलिन ने माइकल को दया और तिरस्कार के मिश्रण से देखा। उसने पहले भी उसके जैसे पुरुषों को देखा था जो परंपरा और सामाजिक अपेक्षाओं की वेदी पर अपनी खुशी का बलिदान देने को तैयार थे। लेकिन प्यार का मतलब जेल नहीं था, उसने सोचा, न ही युद्ध का मैदान जहां दो आत्माएं एक दूसरे के खिलाफ युद्ध छेड़ती हैं। जैसे जैसे दिन ढलता गया और परछाइयां लंबी होती गईं, वेनोमस वोज का शोरूम टूटे हुए दिल वालों के लिए एक अभयारण्य बन गया, बाहरी दुनिया की कठोर वास्तविकताओं से आश्रय। यहाँ अपने सपनों के खंडहरों के बीच उन्होंने एक दूसरे की संगति में सांत्वना पाई, खोए हुए प्यार और सीखे गए सबक की कहानियों को साझा किया।
लेकिन वेनोमस प्रतिज्ञाओं के दरवाजे से गुजरने वाले प्रत्येक आगंतुक के लिए ऐसे अनगिनत अन्य लोग थे जिनकी kahaniyan अनकही रह गईं, जिनका दर्द उनकी अपनी चुप्पी के अंधेरे में व्याप्त था। एवलिन जानती थी कि वह दुनिया के सभी घावों को कभी ठीक नहीं कर सकती, लेकिन उसे उम्मीद थी कि ब्रह्मांड के अपने छोटे से कोने में वह उन लोगों को आशा की एक किरण दे सकती है जो अपना रास्ता खो चुके थे। जैसे ही आसमान से सूरज की रोशनी की आखिरी किरणें फीकी पड़ गईं और नीचे का शहर एक बार फिर जीवंत हो उठा, एवलिन ने विषैली प्रतिज्ञाओं की रोशनी बुझा दी और अपने पीछे का दरवाज़ा बंद कर लिया। कल उसकी दीवारों के भीतर शरण लेने की तलाश में टूटी हुई आत्माओं की एक नई लहर आएगी, लेकिन अभी के लिए उसने खुद को रात के शांत एकांत में रहने की अनुमति दी।